Hello everyone, welcome back to my channel once again. मैं Pankaj Kumar इस वीडियो में एक्सप्लेन करने वाला हूं आपको codeforces educational round 135 rated for div 2 का सेकंड प्रॉब्लम, जिसका नाम है Best Permutation। ओके, सो इसी कॉन्टेस्ट का first problem coloured ball revisited का मैंने वीडियो अपलोड किया है एंड उसका लिंक आपको ऊपर आई बटन पे आ रहा होगा, तो अगर आपने नहीं देखा है तो आप जाकर वहाँ पे देख सकते हो। ओके, सो सेकंड क्वेश्चन पे मूव करने से पहले अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को Subscribe करना नहीं भूलना, और रिसेंटली मेरे चैनल पे टोटल वन के प्लस सब्सक्राइबर हो चुके हैं। So one milestone reach, reach हो गया एंड नेक्स्ट माइलस्टोन की जर्नी शुरू हो चुकी है। तो so for thank you so much everyone. चलते हैं डायरेक्ट वीडियो पे डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि आपके पास आ, अगर एक Permutation पी है जो डिफाइन किया जा रहा है one to N, like Permutation की बेसिक डेफिनेशन यही है हमेशा। क्या होगी आपको कभी भी कहीं पे भी Permutation आपको लिखा जा रहा है, ठीक है, तो ये चीज़ याद रखना, ये जितना भी क्वेश्चन Permutation का ये डेफिनेशन आपका सेम होने वाला है। लाइक पैलिंड्रोम का क्या डेफिनेशन होता है आपको वो पता, तो हर जगह पैलिंड्रोम वही होगा। Palindrome of a string, palindrome of number, palindrome of like अगर किसी स्पेशल तरह के स्ट्रिंग है तो किसी भी तरीके कहीं पे ट्री पैलिंड्रोम हो रही है तो सारे चीज़ों पे वही चीज़ें हैं। Left to right and right to left का जो है आपको इक्वल होने वाला है, सेम रहने वाला, तो वही चीज़ें यहाँ पे भी है। तो आपके पास जो मैं बोल रहा हूँ Permutation की जो बात है, ठीक है, तो Permutation बेसिकली क्या होता है, अगर आपको एन की Permutation लिखनी है तो वन टू एन आपके नंबर होने चाहिए। एक एरे होगा जिसकी लेंथ होगी एन एंड उसमें वन टू एन सारे नंबर होंगे, कोई भी नंबर रिपीट नहीं हो रहा, कोई भी नंबर मिस नहीं हो रहा, ठीक है। एंड इसके रीअरेंजमेंट से कोई फर्क नहीं पड़ रहा है यहाँ पे, लाइक सारे एलिमेंट पॉसिबल प्रेजेंट होने चाहिए, बस किस पोजीशन पे है, क्या वैल्यू है आई एथ फर्स्ट पोजीशन की, सेकंड पोजीशन के, वो Permutation का डेफिनेशन नहीं। Any arrangement of n number, n different number starting from one to n, तो जो भी नंबर, uh, जो भी Permutation होगा वो होगा आपका, और एक से ज़्यादा होगी हमेशा, ठीक है। यहाँ पे क्या बोल रहा है कि आपके पास एक वेरिएबल इंटीजर है एक्स और उसकी इनिशियल वैल्यू है जीरो, ठीक है। तो कंडीशन क्या है कि अगर वो एक स्मॉलर एलिमेंट से मीट करता है तो ठीक है, तो अभी अगर आपका जीरो है, जीरो जो है सबसे स्मॉलेस्ट एलिमेंट होगा किस इस Permutation की बात कर रहे हैं तो, तो इस पूरे Permutation जो है वो ऐसा समझ लो कि आपका जो है ये, ये जो है आप, आपके पास ना पॉकेट में पैसे हैं, ठीक है, आप एक्स को भूल जाओ, Permutation को भूल जाओ, आप हो यहाँ, इसको हटाते हैं, आप यहाँ पे हो, ठीक है, और आपके पॉकेट में ना अभी मनी है, मनी कितना है अभी आपके पास, मनी जीरो है, और आप एक गेम खेल रहे हो, उस गेम में ऐसे दरवाजे हैं, ऐसे दरवाजे हैं और दरवाजे, हर एक दरवाजे पर जो है ना, मान लो यहाँ पे मैं सिक्स ले रहा हूँ तो बेसिकली ये आपके एन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं इक्वल टू सिक्स। और ये दरवाज़ा बेसिकली क्या है, दरवाज़ा पे आपको रिवॉर्ड भी मिल रहा, तो आपका बेसिकली ये लेट सपोज आपका जो है, एक मिनट, हाँ, आपको जो है पी वन पी टू कुछ इस तरह, P three P four money जो है रिवॉर्ड में रखा है। बट कंडीशन क्या है कि आप जैसे ही किसी दरवाजे के पास पहुंचते हो, ठीक है, तो आपके पास जो मनी है अगर यहाँ के रिवॉर्ड से कम है, यहाँ के अवार्ड से कम है, तो आपको ये मनी मिल जाएंगे, अदरवाइज आपके सारी मनी वहीं पे रह जाएगी, आपको सारा कुछ छोड़ना होगा, ठीक है। तो अब इसको एग्जांपल से समझते हैं। यहाँ पर जो एग्जांपल दे रखा है four five one two three six, तो यहाँ पे है जैसे कि मैं अब ये एग्जांपल आपको सटीक क्वेश्चन को समझने में मदद करेगा। Four five one two three six, right, I think, हाँ one two three six, okay. So देखो अभी आपके पास कोई भी पैसा नहीं है, जीरो है। जीरो से आपने मूव किया फर्स्ट दरवाजे पे, फर्स्ट डोर पे, फर्स्ट डोर पे आए, आपने कहा कि यार जीरो मेरे पास है, तो बोला ठीक है यार आप तो जीत गए, चलो, तो आपके पास चार रुपये ऐड हो जाएंगे। तो अब हो गया आपके पास जीरो प्लस फोर, राइट, क्योंकि आपको फोर मिले, आपको आपको कुछ देना नहीं पड़ा, आपको मिला है, तो जितना पहले था प्लस उतना मिल गया जहाँ पे आप खड़े हो। अब आए अपने पी टू पे, सेकंड दरवाजे पे, यहाँ पे फाइव है, आपने कहा अभी तक हमारे पास टोटल कॉस्ट जो है, टोटल मनी है वो फोर ही है, तो यहाँ पे तो फाइव की बात हो रही है, तो, तो यहाँ पर से भी कम है, तो कहा चलो भाई रख लो अपना, आप जीत चुके हैं। तो यहाँ पे आपने आया, आपके पास हो गया फोर प्लस फाइव जो कि हो गया नाइन, ठीक। यहाँ पे आए थर्ड पे, थर्ड पे है वन रुपीज़ और आपके पास है नाइन, अब आपके पास ज़्यादा है, तो ये बोलेगा सारे पैसा ना यहाँ पे रख दो, अब अब आप आगे नहीं ले जा सकते कुछ भी, वरना आपका खेल ख़त्म। <laughs> तो आप क्या करोगे, अब सारे पैसे यहाँ पे रखोगे और आपके पास मनी हो गया जीरो और आप आगे मूव करोगे। मूव कर लिए फर्स्ट दर, फिर इस दरवाजे पे आए, अब जीरो था कम है तो ये आपको दे दिया। सेकंड पे आए, यहाँ पे भी देखो टू जो है थ्री से कम है तो अब ये दे दिया, तो फाइव हो गया। फाइव बेसिकली सिक्स से भी कम है, देन ये सिक्स भी आपको दे देगा, तो टोटल हो गया इलेवन और आप जो हो यहाँ से ग्यारह रुपये लेके निकल जाओगे बाहर, ठीक है। अब जाहिर सी बात है कि इस तरह अगर आपको गेम है रियल लाइफ में अगर ऐसा कोई सिनेरियो होता तो आप क्या चाहोगे, मैक्सिमम से मैक्सिमम वैल्यू लेकर आप बाहर जाओ। मतलब कि ये Permutation के बाद जो आपकी वैल्यू बच रही है, तो इसको ये बोल रहे हैं वैल्यू ऑफ Permutation. तो ये जो वैल्यू बन रही है वो मैक्सिमम से मैक्सिमम हो, जितना आप कर सकते हो ज़्यादा से ज़्यादा कर सकते हो वो करोगे।
राइट। तो यही आपको अचीव करना है, एक आपको परमुटेशन इस तरह, आ, क्रिएट करना है, इस तरह डिजाइन करना है अपने परमुटेशन को सच डेट की वैल्यू जो हो वो एक्स की, आपके पास जो मनी लास्ट में बच रहा है, जो मैं एग्जांपल से बता रहा हूँ, वो मैक्सिमम हो, राइट। ठीक है, देखो यहाँ पे कोई मेरे जो सोल्यूशन है, मैं जो एक्सप्लेन कर रहा हूँ उसमें कोई एल्गोरिदम नहीं लग रहा, किसी भी तरीके कोई आ, मतलब टू पॉइंट तक ग्रीडी जैसा कुछ एल्गोरिदम नहीं लग रहा। यहाँ पे कुछ नॉर्मल थिंकिंग है एंड उस थिंकिंग का आ, मैं ये बोल सकता हूँ कि उसको कंस्ट्रक्टिव एल्गोरिदम जैसे कहते हैं। ठीक है, आप कोड फोर्स पे आप अपने टैग सेलेक्ट करोगे, वहाँ पे आपको एक कंस्ट्रक्टिव एल्गोरिदम आती है। तो बेसिकली वो क्या होती है, वो कुछ इस तरह की स्टैंडर्ड बेसिक एल्गोरिदम नहीं होती। ठीक है, वहाँ पे कुछ आपको नॉर्मल लॉजिक मैथमेटिक्स के हेल्प से आपको डिज़ाइन करना होता है और ऐसे क्वेश्चन के बहुत सारे आंसर होते हैं मेनली जब भी होगा तो। तो बेसिकली आप यहाँ पे देख सकते हो कि among all permutation of size n आपको कोई एक Permutation प्रिंट करना है एंड मैं आपको बताऊंगा कि एक से ज़्यादा परमुटेशन हो रहा है या नहीं, तो आपको हम बताएंगे ये चीज़ भी। देखो सबसे पहले एक चीज़ देख-, देखते हैं। देखो आपके पास one two three four five something n तक आपके नंबर हैं एंड अब क्या है कि आपको बोला जा रहा है कि आपको वैल्यू मैक्सिमाइज करनी है और कंडीशन आपको पता है किस तरह की है। बट देखो यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं जो आपको डिस्टर्ब करेगी, जैसे कि अब देखो कोई भी एक वैल्यू आप लोगे, फर्स्ट वैल्यू आपके पास पहले जीरो है, आप यहाँ पे कोई भी वैल्यू डालोगे तो यहाँ पे ऑब्वियस सी बात है कि ये हमेशा लेस है, तो यहाँ आपके पास जस्ट वो वैल्यू मिल जाएगी। यहाँ पे अगर एक्स है तो ये एक्स होगा। अब आपको क्या करना है, मैक्सिमाइज करनी है वैल्यू को लास्ट तक में। कंसिक्यूटिवली दो नंबर जो होगी वो हमेशा जीरो दे देगा। अगर वन है, वन अभी लेस देन है टू से, सॉरी हाँ, कंसिक्यूटिवली टू नंबर अगर रिवर्स वे में लिख रहे होगे, दो पॉइंट है यहाँ पे, आपको दो पॉइंट ध्यान देना है। अगर मैं रिवर्स वे में नंबर को लिख रहा हूँ, सपोज छः ही की बात करेंगे हमेशा, छः पाँच चार तीन दो एक, तो रिवर्स वे में पहले ग्रेटर नंबर उसके बाद स्मॉलेस्ट नंबर, तो पहले नंबर के साथ तो आपको छः मिल जाएगा क्योंकि जीरो से आप आ रहे हो, लेकिन छः आया उसके बाद जस्ट जीरो हो जाएगा। क्यों? क्योंकि छः आपने लिखा ही नंबर को घटते क्रम में और आप चेक कर रहे हो बढ़ते क्रम में, होगा ही नहीं। तो क्या होगी, आपको हमेशा फर्स्ट नंबर के पास हर एक सेकंड नंबर जो होगा रिवर्स लिखने में आपको जीरो मिलेगा। यहाँ पे फोर तो ये जीरो, ये थ्री देन ये जीरो। ठीक है, यहाँ पे देख लो ये चीज़, ये मैं इसलिए मैं पहले बोला कि इसका कोई आ, मतलब स्टैंडर्ड एल्गोरिदम नहीं है, तो वो समझाना थोड़ा सा मुश्किल है कि मैंने लॉजिक कैसे डेवलप किया। तो मैंने तो यही देखा, देखो कि यार कंसिक्यूटिवली दो नंबर पे अगर रिवर्स में लिख दो तो आपको सेकंड नंबर हमेशा जीरो मिलेगा। आपका वो किससे क्या फ़ायदा है, बताते हैं फ़ायदा क्या हो रहा।
आप आप क्या करो, अब नंबर को इस तरह लिखना शुरू करो, थ्री फोर फाइव एंड सिक्स। अब यहाँ पे वन के साथ वन मिलेगा, टू में जाओगे तो फिर वन टू थ्री मिल जाएगा, लेकिन थ्री पे जाओगे तो जीरो मिल जाएगा, फोर पे आए तो फोर मिलेगा, एंड फाइव पे आओगे तो फाइव फोर नाइन मिलेगा, एंड नाइन के बाद जैसे ही आओगे फिर जीरो मिल जाएगा। तो आप देखो क्या हो रहा है, अगर आपने इसको इंक्रीजिंग वे में लिखा तो आपके पास कंसिक्यूटिव दो नंबर का सम हो रहा है और उसके बाद थर्ड में जीरो हो रहा है। फर्स्ट नंबर में फर्स्ट आ रहा है, सेकंड में उसका सम, दोनों का सम आ गया, थर्ड नंबर जीरो हो गया। इसी तरह का आपको आप आगे कितना भी इसको ना फैला लो, सेवन होगा, आठ सात पंद्रह हो गया, यहाँ पे जीरो हो जाएगा, राइट। तो देखो ये चीज़ हो रही है। अब यहाँ पे कंसिक्यूटिवली दो पे जीरो हो रहा है, यहाँ पे कंसिक्यूटिवली तीन पे जीरो हो रहा है। इससे आपको क्या चीज़ समझ में आया? आप एक चीज़ जानते हो, एक या दो से आप कोई भी नंबर बना सकते हो। तो एक को एक यहाँ पे तीन के जैसा ट्रीट करो, ठीक है। आप कोई भी नंबर इसे डिजाइन कर सकते हो। कैसे? अगर आपको एक ऑड नंबर लिखना है तो आ, तब वहाँ पे एक तीन और बाकी सब में दो लिखना है। अगर आपके पास एक इवन नंबर है तो सब में दो लिख दो, ठीक है। एक चीज़ ये समझे। दूसरा चीज़ ये कि आपका जो आंसर होगा वो हमेशा दो कंसेक्यूटिव नंबर से ज़्यादा नहीं होगा, लास्ट के दो कंसेक्यूटिव नंबर जो बेसिकली एन और एन माइनस वन होगा, इससे ज़्यादा आपका आंसर नहीं होगा। क्यों? क्योंकि उसके बाद जैसे ही आप ट्राई करोगे तो आपका जीरो फिर रीच कर जाएगा, जो कि आपका सारा मेहनत बेकार कर देगा। तो आपको जो आपका जो आंसर है वो मैक्सिमम एन और n plus n minus one होगा, मतलब कि टू एन माइनस वन, ठीक है। और एन यहाँ पे लास्ट नंबर है, ठीक है। तो आपने कह दिया कि चलो यार ऐसा है कि अब मुझे तो पता चल गया कि छः अगर मैं लिख रहा हूँ तो मेरा आंसर जो है लास्ट के पाँच और छः है, बट है कि इसके पहले मैं वन टू थ्री फोर लिखूँ या क्या लिखूँ। लाइक मैं वन टू थ्री फोर लिख रहा हूँ तो यहाँ पे जीरो वन हो रही है, वन टू टू हो रही है, थ्री हो रही है, यहाँ पे जीरो के बाद फोर हो रही है और उसके बाद यहाँ पे फाइव नाइन हो गया और ये जीरो हो गया। नहीं, आपको ये पोजीशन पे जीरो चाहिए और ये five six as it is five and यहाँ पे इलेवन देगा, तो आपको सही आंसर और मैक्सिमम आंसर मिलेगा। ये चीज़ समझ रहे हो? आपको five six five plus six eleven ही आंसर आएगा, लेकिन ये आंसर कब आएगा? जब ये वाला एलिमेंट के साथ होने पे आपको जीरो मिल रहा होगा एक्स, तभी आप यहाँ पे आपको फाइव मिलेगा और इस वैल्यू पे फाइव प्लस सिक्स इलेवन मिल जाएगा, मीन्स एन माइनस वन और एन हो जाएगा। और ये वैल्यू पे जीरो कैसे मिलेगी, उस चीज़ की बात करनी है, ठीक है। उस चीज़ के लिए हम इस दोनों चीज़ का हेल्प लेंगे कि तीन के बाद जीरो हो रहा है, इसमें दो के बाद जीरो हो रहा है। अब देखो एन अगर आपका ऑड है, एन ऑड है तो मुझे यहाँ तक ऑड नंबर ऑफ एलिमेंट को हैंडल करना होगा। लेट सपोज एन की वैल्यू मैं लिख रहा हूँ सेवन, तो यहाँ पे मुझे सिक्स और सेवन मेरा फिक्स है, बट यहाँ तक मुझे फाइव एलिमेंट को हैंडल करना है। तो फाइव हैंडल एलिमेंट को हैंडल कर सकते हैं ना, क्योंकि मैंने बताया था एक अगर ऑड है तो मैं क्या करूँगा, एक तीन लिख दूंगा और बाकी सब मैं इवन को दो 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 देता जाऊंगा, ठीक है। तो तीन के लिए क्या कर रहा हूँ मैं, तीन के लिए एक्सेस हमारे पास है कि एक दो तीन करेंगे, और दो के लिए हमारे पास क्या है, जस्ट रिवर्स ऑफ नंबर। तो यहाँ पे मुझे क्या चाहिए, फोर और फाइव हमारे पास है ना, ये दो चीज़ मैंने ज़्यादा लिख दिया है, राइट, तो इसको हटा देते हैं और इसको भी हटा के नज़दीक में लिख देते हैं, रुक जाओ, ओके। तो बेसिकली ये हो गया। तो आपका जो है यहाँ पे सिक्स और सेवन फिक्स था, तो अब आपके पास फोर और फाइव है, लेकिन हम क्या करेंगे, इसको उल्टा लिख देंगे। तो क्या होगा, यहाँ पे आएगा जीरो, इसमें फाइव आएगा और फिर से यहाँ पे जीरो हो जाएगा। समझ रहे हो? आपके पास अगर इवन नंबर हो गया, अब बात कर रहा हूँ मैं कि n percent two equal to equal to zero, like n equal to six, तो सिक्स में भाई फाइव और सिक्स आपका फिक्स है। अब आपके पास फोर है, फोर आप दो के दो प्लस दो प्लस दो कर सकते हो, इस तरह चलता चलेगा। तो आपके पास क्या करना है, दो वाले में क्या करना है, रिवर्स कर देना है। तो रिवर्स के लिए सिंपल आप, आप एक एक करके रिवर्स करोगे, टू और वन और फोर और थ्री, उससे अच्छा कि आप सिंपल इसको फोर थ्री टू वन कर दो, आपका काम खत्म। सिंपल वे में कर सकते हो, आप उसको चाहो तो उस वे में भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। यही दोनों कंसेप्ट को मैंने यूज किया है और कोड किया है। I hope आपको इस, इसका एक्सप्लेनेशन यहाँ पे जो है समझ में आ रहा है कि मैं कैसे तीन के लिए एक हैंडल कर रहा हूँ और एक के लिए मैं यहाँ पे दो को हैंडल कर रहा हूँ। रिसेंटली I think दो तीन कॉन्टेस्ट पीछे कोड फोर्स पे इसी तरह का एक क्वेश्चन आया था, इस तरह का नहीं बट वहाँ पे कुछ इसी तरह का था और वो बिटवाइज एक्सॉर करके कुछ क्वेश्चन था, ठीक है। तो वहाँ पे हम लोग वही चीज़ कर रहे थे कि ऑड के लिए हम लोग ना वहाँ पे पाँच का कुछ इस तरह बन रहा था तो हम लोग कर रहे थे, यहाँ पे दो का बन रहा और तीन का बन रहा, तो हम उस वे में हैंडल कर लिया। मैं आपको कोड दिखाता हूँ। कोड मैंने इनपुट लिया है यहाँ पे, एन अगर ऑड, सॉरी एन अगर इवन है तो आपको क्या करना है, simply n minus one n तो आपका फिक्स है, लेकिन बाकी नंबर को रिवर्स वे में प्रिंट कर दिया, तो मैंने कर दिया एन माइनस टू से प्रिंट करना शुरू किया, वन तक गया, सारे प्रिंट कर दिया। अगर आपका ऑड है तो ऑड वाले में क्या करना है, अब आप कहोगे वन टू थ्री पहले कर दिया तो कंस्टेंट को देख लो भाई, कंस्टेंट, कंस्टेंट आपका ऑलवेज जो होगा वो फोर होगा ही होगा एटलीस्ट।
तो आपके पास ये इवन वाले में तो फोर का हैंडल हो जाएगा, इस केस में आएगा तो एटलीस्ट आपके पास फाइव होगा। तो उस केसेस में ये वाला चलेगा वन टू थ्री और ये वाला आपका लूप नहीं चलेगा और यहाँ पे आएगा वैल्यू। तो सिंपली ये वन टू थ्री आपको थ्री तक मैनेज कर दिया और इसमें जीरो मिल जाएगा, और उसके बाद मैं दो दो के पेयर में जीरो कर रहा हूँ, लास्टली मैं एन माइनस वन और एन रख लूँगा, तो मेरा मैं फिर से टू एन माइनस वन आपका आंसर मिल जाएगा, right. Okay, so I hope आपको समझ में आया होगा, मैंने इसी वे में इसको कंप्लीट किया है। ओके, सो अगर आपको प्रॉब्लम अच्छा लगा है, मेरा सॉल्यूशन कोड आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, एंड चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। मैं हर एक वीडियो में क्वेश्चन और कोड का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में ऐड कर देता हूं, तो अगर मैंने किसी वीडियो में नहीं बोला है तो आप नीचे देख लेना, आपको मिल जाएगा, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो में, टिल now bye bye.